हेलो बच्चों, class four, subject Hindi, lesson two क्या है? ऐसे थे हमारे राष्ट्रपिता। हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के बारे में यहाँ आपके जो है लेसन में बताया जा रहा है। देखिए यहाँ फिगर है, पहले इनका बाल्य अवस्था है, फिर युवा अवस्था और फिर उसके बाद प्रौढ़ अवस्था, फिर वृद्धावस्था। चलिए देखते हैं क्या बता रहा है ये, बता रहे हैं लेखक। भारतीय भारतवासियों ने जिस महापुरुष के बताए हुए मार्ग सत्य और अहिंसा पर चलकर स्वाधीनता प्राप्त की, सदियों से चली आ रही गुलामी से मुक्ति दिलवाई, वह महान व्यक्ति थे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी। वे एक राजनैतिक नेता ही नहीं बल्कि बल्कि कुशल सेनापति, समाज सुधारक, दार्शनिक एवं साहित्यकार भी थे। और इन सबसे बढ़कर उनकी विशेषता यह थी कि वे मानवता के सच्चे पुजारी थे। बच्चों प्यार से उन्हें बापू कहकर पुकारते थे। देखिए यहाँ पर आप महात्मा गांधी जी के बारे में लेखक हमारा बता रहा है, वह उनकी महानता का परिचय दे दे रहा है। सब साबरमती आश्रम में गांधी जी वे सभी कार्य करते थे जिन्हें नौकरों द्वारा करवाया जा सकता था। वे सब के साथ मिलकर काम में हाथ बटाते थे। कुछ वर्षों तक गांधी जी ने आश्रम के भंडार का काम संभालने में मदद की। प्रातःकालीन प्रार्थना के पश्चात वे रसोई घर में जाकर सब्जियाँ छीलते, काटते। यदि रसोई घर में जरा भी गंदगी दिखाई देती तो उसे अपने हाथ से साफ कर देते और वहाँ काम करने वालों को आड़े आड़े हाथों लेते। एक बार आश्रमवासी ने बिना धोए आलू काट दिए। गांधी जी ने बड़ी शालीनता से उसे समझाया कि आगे से बिना धोए सब्जी मत काटना और काटने के बाद सब्जियों को धोना मत, ऐसा करने से उनकी पौष्टिकता नष्ट हो जाती है। गांधी जी आश्रमवासियों को अक्सर स्वयं ही भोजन परोसते थे। इस कारण वे बेचारे बेस्वाद उबली हुई सब्जियों, दालों के विरुद्ध कुछ कह भी नहीं पाते थे। दक्षिण अफ्रीका की एक जेल में वे सैकड़ों कैदियों को दिन में दो बार भोजन परोसने का कार्य कर चुके थे। हमारे जो महात्मा गांधी थे वो इतने महान थे कि वो कोई काम भी अपन जो छोटा नहीं समझते थे, हर काम को अपने ही करते थे और उन्हें करने में ज़रा सा भी झिझक नहीं होती थी। वे पूजा काम कर पूजा करने के बाद रसोई घर में जाकर खुद सब्जियाँ छीलते थे आश्रम में और अगर गंद और वो साफ़ सफाई में भी बहुत ध्यान रखते थे। गंदगी देखते थे तो वो जो है सबको उसको सिखाते डांटते भी थे।
दक्षिण अफ्रीका में रहने वाले भारतीयों के जाने माने नेता के रूप में गांधी जी भारतीय प्रवासियों की मांगों को ब्रिटिश सरकार के सामने रखने के लिए एक बार लंदन गए। गांधी जी जो है दक्षिण अफ्रीका में रहने वाले भारतीयों के नेता के रूप में उभरे थे और वह जो है उनकी मांगों को ब्रिटिश सरकार के सामने भी रखने के लिए लंदन गए। वहाँ उन्हें भारतीय छात्रों ने एक शाकाहारी भोजन में निमंत्रित किया। छात्रों ने इस अवसर के लिए स्वयं ही शाकाहारी भोजन तैयार करने का निश्चय किया था। तीसरे पहर दो बजे एक दुबला पतला और छह छरहरे बदन वाला व्यक्ति उनमें शामिल हो गया और तस्तरियाँ धोने, सब्ज़ी काटने, रोटियाँ बनाने में उनकी मदद करने लगा। कुछ समय पश्चात छात्रों का लीडर वहाँ आया तो क्या देखता है कि वह दुबला पतला व्यक्ति और कोई नहीं, उसी शाम भोजन, उसी शाम को भोज में निमंत्रित अतिथि गांधी जी ही थे। देखिए गांधी जी हमारे कितने महान थे कि वे भोज के लिए गए थे, लेकिन वो जो है वहाँ जाके उन्होंने अपने को बड़ा नहीं दिखाया, बल्कि वो खुद उस वहाँ के काम में अपने को शामिल किए। गांधी जी को जब कभी आश्रम में किसी सहायक को रखने की आवश्यकता होती थी तो वो किसी हरिजन को, किसी हरिजन को रखने का आग्रह करते थे। उनका मानना था, नौकरों को हम, हमें वेतन भोगी मजदूर नहीं, वरन अपने भाई के समान मानना चाहिए। इसमें कुछ कठिनाइयाँ आ सकती हैं, कुछ चोरियाँ हो सकती हैं, फिर भी हमारा प्रयास निष्फल नहीं जाएगा। देखिए गांधी जी का विचार कितना महान था कि वे जो है छुआछूत को भी दूर रखते थे, उसको नहीं मानते थे। वे अगर रखने के लिए, नौकर रखने के लिए तो हरिजन को ही रखने के लिए कहते थे, क्योंकि ऊंच नीच छुआछूत का बहुत उस समय था ना, इसलिए वे ऐसा करते थे। और वे ये कहते थे कि उसमें कठिनाइयाँ आती थीं कि जो, लेकिन वो भी जो है प्रयास करने से निष्फल हो जाएँगे।